Hello friends, welcome to Kirat Brar. Kirat Brar में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको Cerelac की डिटेल में जानकारी देंगे कि जब आप अपने बच्चों के लिए Cerelac ख़रीदने जाते हो तो आपको कौन सा Cerelac ख़रीदना चाहिए, इसमें कौन कौन से फ्लेवर आते हैं और इसकी प्राइस कितनी है, इसके बारे में हम आज की वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए चलते हैं वीडियो की ओर। यह Cerelac ten to twelve month baby के लिए है। ये रिच इन आयरन है। इसमें आयरन की मात्रा बहुत ही अच्छे से डाली गई है। इसमें न्यूट्रिएंट्स, विटामिन और मिनरल्स शामिल है। इसमें गेहूँ, चावल और फ्रूट्स भी शामिल किए गए हैं। तो यहाँ पर देखिए इम्पोर्टेंट नोटिस भी दिया गया है कि माँ का दूध बच्चे के लिए सर्वोत्तम दूध माना जाता है। और देखिए इधर इसकी साइड पर जो इम्पोर्टेंट नोटिस दिया गया है न्यूट्रिएंट्स इंफॉर्मेशन का, तो देखिए यहाँ पर इसकी सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है। इधर इसके न्यूट्रिएंट्स के नाम बताए गए हैं और इसके साथ ही इसकी क्वांटिटी बताई गई है और नीचे ये फैट्स बताए गए हैं और इधर इनकी क्वांटिटी बताई गई है और यहाँ पर मिनरल्स बताए गए हैं और इधर ही इनकी क्वांटिटी बताई गई है। और इसके साथ ही यहाँ पर आयरन seven point fifty M G डाला गया है और यहाँ पर नीचे विटामिन्स की डिटेल भी दी गई है कि इसमें विटामिन कितनी मात्रा में डाले गए। तो देखिए यहाँ पर इसकी कुछ डिटेल दी गई है कि ये विटामिन्स और मिनरल्स का स्रोत है। इसमें विटामिन ए, सी, डी और कैल्शियम भी डाला गया है और आयरन भी अच्छी मात्रा में डाला गया है। ये Cerelac मिल्क और फ्रूट्स के मिश्रण से बना है। और देखिए यहाँ पर नीचे Cerelac प्लान भी दिया गया है कि ये कौन-कौन सी एज के बच्चों के लिए आता है और इसमें कौन-कौन सा फ्लेवर होता है। ये सिक्स, एट, टेन, ट्वेल्व और एटीन मंथ के बच्चों के लिए आता है। इसे आप ट्वेंटी फोर मंथ के बच्चों को भी दे सकते हैं क्योंकि ये eighteen to twenty four month के बच्चों के लिए आता है। इसीलिए आप इसको जब बच्चा ट्वेंटी फोर मंथ का हो तब भी आप इसे बच्चे को खाने को दे सकते हैं। मैंने अपने बेबी के लिए यहाँ पर टेन मंथ वाला Cerelac ख़रीदा है। इसमें तीन फ्लेवर दिए गए हैं, wheat rice mixed fruit and second wheat rice mixed veg और थर्ड वीट हनी और डेट्स। ये तीन फ्लेवर है, इसमें से आप कोई भी बाय कर सकते हैं। यहाँ पर इसका नेट वेट 300 ग्राम दिया गया है, मतलब कि ये 300 ग्राम की क्वांटिटी में आता है।
तो देखिए, इधर इन्होंने फीडिंग इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। इनमें से जो फर्स्ट स्टेप है वो है हाइजीन, मतलब कि आप जब भी Cerelac बना रहे हो तो आपके हाथ अच्छे से साफ़ किए हुए होने चाहिए और साथ ही साथ जिस बर्तन में आप Cerelac बना रहे हो वो भी बर्तन अच्छे से साफ़ किया होना चाहिए। और जो नीचे सेकंड, थर्ड और फोर्थ स्टेप दिए गए हैं, इनमें आपको Cerelac बनाने का प्रोसेस बताया गया है और इसके नीचे जो वार्निंग दी गई है इसको आपको अच्छे से रीड करना है। इसमें आपको बताया गया है कि आपको जो Cerelac बनाते समय सफाई का ध्यान रखना है। जब आप Cerelac बना लें तो आप उसे आधे घंटे तक ही रख सकती हैं, इससे ज़्यादा टाइम तक आपको Cerelac नहीं रखना है। जो स्कूप आपको Cerelac के साथ मिला है, अगर आप वो इस्तेमाल कर रही हैं तो आपको उसे इस्तेमाल करके वैसे ही नहीं रखना है, आपको उसे धोकर अच्छे से सुखा कर ही उस डिब्बे के अंदर रखना है और आपको Cerelac एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रखना है। ये आपको ठंडे और सूखे स्थान पर रखना है। जब Cerelac आप ओपन कर ले तो उसके बाद थ्री वीक्स तक आप इसे यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि थ्री वीक्स के बाद ये एक्सपायर हो जाता है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर इसकी एक्सपायरी डेट दी गई है। ये अगस्त ट्वेंटी फर्स्ट को एक्सपायर हो जाएगा। तो यहाँ पर इसका प्राइस भी दिया गया है, टू फोर सिक्स इसका प्राइस है। तो देखिए दोस्तों, अब हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो देखिए, इस Cerelac के पैकेज पर भी इसकी एक्सपायरी डेट लिखी हुई है और देखिए इसके इधर की साइड इसको स्टोरेज करने के स्टेप बताए गए हैं कि कैसे इस आ, कैसे आप इसको स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए Cerelac बनाते हैं। मैं यहाँ पर कम क्वांटिटी में ही Cerelac बना रही हूँ क्योंकि ये पैकेज नया है और मुझे पता नहीं कि मेरी बेबी को इसका टेस्ट कैसा लगेगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने आधा गिलास पानी लिया है, इसको मैं उबाल दिला लेती हूँ। तो देखिए पानी को उबाल आने लगा है। अब मैं इसको एक बर्तन में निकाल लेती हूँ और इसे ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। तो देखिए पानी गुनगुना सा हो चुका है। अब हम Cerelac बनाना स्टार्ट करते हैं। हम इसमें दो चम्मच पानी ऐड करेंगे और इसे हिलाएंगे। तो देखिए अब हम इसे थोड़ी देर हिलाते रहेंगे। तो देखिए हमारा Cerelac है जो बनना स्टार्ट हो गया है। तो देखिए ये बनकर कुछ इस तरह से दिख रहा है। तो I hope मेरे बेबी को ये पसंद आए।
क्योंकि ये टेस्ट उसके लिए नया होगा। तो देखिए Cerelac बनकर रेडी हो चुका है। आई होप आपको आज की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी और यह Cerelac बनाने का तरीका भी अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक, शेयर और कमेंट करें और जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।